Awakening with Brahma Kumaris.
Om Shanti. Awakening with Brahma Kumaris इसमें आज फिर आप सबका स्वागत करते हैं। अब ओम शांति ऐसा लगता है कि हमारा अपना ही शब्द हो गए हैं, क्योंकि जहां हमने ओम शांति कहा पूरा एहसास ऐसा हो जाता है कि I am a peaceful soul. Meditation के कई एस्पेक्ट्स को इन दिनों हम देख रहे हैं, समझ रहे हैं, तो आज एक बार फिर इसी पर चर्चा जारी रखते हैं और हमारा सौभाग्य खास लंदन से हमारे साथ सीनियर Brahma कुमारी Sister Jayanti बहन है, तो उनका स्वागत करते हैं। A very warm welcome. Om Shanti.
Om Shanti.
अभी तक जो हमने बात की है दीदी, अगर हम देखें कि मेडिटेशन के जो पूरा एस्पेक्ट है उसे बहुत डीप में जाकर जाना है और प्रैक्टिकल सिचुएशंस में लिया है, तो एक छोटा सा रिकैप करते हैं पिछली दो कड़ियों का कि uh, कैसे मेडिटेशन को अपने जीवन का एक हिस्सा बनाना है। And it's not just meditation, it's so easy, <laughs> it becomes part of my life.
मानो कि जिस घड़ी कोई भी सिचुएशन मेरे सामने है, यदि मेरा अभ्यास है अपने मन को शांत करने का, तो उस मन की शांति में मुझे मालूम पड़ता है कि मुझे और आगे क्या करना है। यदि मन में कंफ्यूजन होता तो फिर और आगे का पता नहीं पड़ता, तो और ही गमसान हो जाता। तो मानो कि कोई व्यक्ति ऐसे है जो गलत काम कर रहा है और वैसे उसको डिफ़िकल्ट सिचुएशन कहेंगे, व्यक्ति भी कुछ ऐसे कड़क स्वभाव का है, परंतु यदि हम शांत रहते हैं और अपने शांति के सिद्धांत से दूर नहीं होते हैं, क्योंकि कभी हम भी फोर्स में आ जाते हैं, रिएक्शन में आ जाते हैं, परंतु पहले तो हम अपने को शांत स्वरूप रखें, फिर उसको गुड वाइब्रेशंस भेजें, उसको भी उस आदि स्वरूप आत्मा को देखें। तो मेरा अनुभव है कि प्रैक्टिकल सिचुएशंस में वो वाइब्रेशंस उस आत्मा की बुद्धि को भी परिवर्तन करता और जो पहले बिल्कुल विरोधी था वो अभी सहयोगी बन जाता।
Hmm
और फिर दूसरी सिचुएशन ये भी है कि मानो कि um, किसी व्यक्ति ने कुछ गलती की है और वो मेरे मन में पास्ट की बातें बार बार याद आती रहती है, परंतु यदि मैं इनजस्टिस की बात में भी फोर्स रखती हूँ तो वो मेरी गलती हो गई।
hmm
उसने गलती की ठीक है, परंतु मेरी फोर्स से वो गलती हो जाती। तो मेडिटेशन का मतलब है कि जो अपने मन को हम भगाते रहे हैं, छुट्टी दे दी है, अभी मन को उसके एनर्जी को हम channel करें पॉजिटिव, क्लीन, प्योर डायरेक्शन में। फिर जो क्रिएटिविटी है वो क्रिएटिविटी भी बहुत सुंदर ढंग से इमर्ज होंगी। नहीं तो क्रिएटिविटी को हम ईगो के कारण और कमर्शियलिज्म के कारण स्टाइफल करते हैं, परंतु मेडिटेशन अथवा Silence के द्वारा जिस जो करण करावनहार है वो मेरे द्वारा कुछ कार्य कर सकता।
hmm तो वो एक बहुत सुंदर एहसास हो जाता है। और कहीं ना कहीं क्योंकि जहाँ हम अहंकार में आते हैं, जहाँ हम ये सोचते हैं कि ये मैंने किया है, वहाँ अंदर ही अंदर एक घुटन का एहसास भी होने लगता है, क्योंकि वो छूट भी तो सकता है।
और एक दीवार भी बन जाती जो मैं और इससे और ऊंचा कार्य करने के निमित्त बन सकूं, वो नहीं हो पाता है मौका।
हम्म हम्म वेरी ट्रू। सो यहाँ जो बात कही है, और यहाँ दीदी हमने ये देखा कि मेडिटेशन को हमने जीवन में जब अपनाया, मॉर्निंग की मेडिटेशन की हमने बात की थी, हमने अनुभव भी लिया था कि कैसे पहला जो कुछ समय है वो तो इंडिपेंडेंट मेरा और परमात्मा का होगा। जैसा आपने कहा था कि वो शक्तियाँ लेते जाना है, अपने आप से कॉन्वर्जेशन, अपने बारे में, अपना मतलब इस शरीर से परे हटकर अपना जो मैं हूँ, और फिर परमात्मा की पहचान के साथ उनका।
हम्म हम्म
उसके बाद हम पिछले दिन, दिन को भी देख सकते हैं और आगे आने वाले दिन को। अब मैं उस बात पर आती हूँ कि दिन भर की सिचुएशंस, कुछ कुछ सिचुएशंस मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहती हूँ, बहुत से दर्शकों की सिचुएशंस है। तो सिचुएशन अगर हम ये लेते हैं कि एक टीनेजर डॉटर है या लड़का है, टीनेजर टीनेजर चाइल्ड है मेरा, और पेरेंट्स के साथ जो एक कंटिन्यूअस उनका एक वो चलता ही जाता है, you know, कहा यही जाता है कि ये वो उम्र है जो निकलेगी, हर कोई निकलता है, लेकिन वो रिबेलियसनेस जो है, ऐसे में मैं अपना, मुझे पता है कि वो गलत रास्ते पे जा रहा है, वो टीवी ज़्यादा देखता जा रहा है, वो जंक फूड खा रहा है, जो कुछ भी वो कर रहा है, तो ऐसे में मैं कुछ भी उसे कहूँगा या कहूँगी तो वो रिएक्ट ही करेगी। तो मैं क्या अपने आप को मेडिटेशन के माध्यम से उस वक्त मैं क्या अपने आप को थॉट दूँ और अपने आप को अफेक्ट ना होने दूँ?
हम्म। वैसे ये कहा जाता है कि जो हमारे बच्चे हैं वो भगवान की दी हुई अमानत है, क्योंकि कोई मनुष्य किसी और मनुष्य को जीवन नहीं दे सकता। तो वो आत्मा मेरे पास आई है, अभी कहाँ से आई, आगे कहाँ जाना है कुछ मालूम नहीं, परंतु अभी वो आत्मा भगवान की संतान है और मैं मेरे लिए एक अमानत है। तो मुझे पूरी जिम्मेवारी से उसको सही रास्ता दिखाना है, उसकी पालना हर प्रकार से अच्छे वातावरण को बना करके रखना है। आप टीनेज की बात कह रही हैं, परंतु मैं कहूँगी कि बिल्कुल इन्फेंसी से बातें शुरू होती। मानो कि माँ जो खान पान करती है, जिस समय बच्चा पेट में होता उसका असर बच्चे पर पड़ता। माँ जो बातें पढ़ती है, देखती है, उसका प्रभाव पड़ता।
हम्म
पुराने ज़माने में इन सब बातों का बहुत ध्यान रहता, आजकल तो किसी को इन बातों की जानकारी भी नहीं है और परवाह भी नहीं है।
हम्म
और जो बचपन में माँ बाप देखते हैं बच्चों की पालना करते हैं, उनको अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाते हैं, मॉरल टेल्स, और फिर उनको अपने जीवन से रोल मॉडल बन करके रहते हैं, तो फिर बच्चों के अंदर वो संस्कार बनते हैं।
यहाँ दीदी, यहाँ मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि आपने कहा कि आजकल नहीं करते हैं, लेकिन आजकल करते हैं। पेरेंटिंग के ऊपर थाउजेंड बुक्स होंगी जिस पे जो पहली बार माँ बाप बन रहे हैं वो पढ़ते ज़रूर हैं, और लेकिन ये प्रॉब्लम ये हो गई है कि वो अपने ऊपर नहीं काम करते, वो बच्चे के ऊपर काम करने लगते हैं <laughs> कि बच्चे की पालना कैसे करनी है।
हम्म हम्म
तो वो खुद तो ये भूल जाते हैं कि मुझे अपने ऊपर काम करना है because I am a role model.
हम्म या um, और बेशक पेरेंटिंग पर बुक्स है, परंतु स्पिरिचुअलिटी का, वाइब्रेशंस का इम्पैक्ट पेट में भी बच्चे पर क्या पड़ता। मानो कि जब मेरा जन्म होने वाला था, मुझे माँ ने कहानी सुनाई है कि वो हर रोज़ सत्संग ज़रूर करती थी।
Hmm
उससे पहले उसको, she was how old, she was sixteen when she got married, she was eighteen when she had me. तो उन दिनों में तो ऐसे ही होता था। तो कहती थी कि जब मुझे मालूम था कि बच्चा आने वाला है तो मैं खास शाम को सत्संग करने के लिए ज़रूर जाती थी। तो मुझे लगता है कि न सिर्फ मैं उस समय सत्संग सुनती थी, परंतु तुम भी उस समय सत्संग सुनती थी, which is true.
hmm Very true, actually, we can see the result.
<laughs> तो दो आत्माएं सुन रही है उस समय सत्संग। तो आजकल टेलीविज़न बैठ के देखते हैं, वायलेंस बैठ कर के देखते हैं, जंक फूड माँ खाती है, हेल्थ के ऊपर, वाइब्रेशंस के ऊपर ध्यान ही नहीं जाता, तो बच्चे के ऊपर उसका प्रभाव पड़ता। मैं तो बाहर की और बातें, ड्रग्स अल्कोहल की बात भी नहीं करती हूँ, उसका तो कितना डैमेज होता, परंतु मानो कि भोजन पर भी ध्यान नहीं रहा तो उसके भी वाइब्रेशंस का असर।
Hmm
First gurus, first teachers are the parents. तो जो हम करेंगे उन्हों को हम सिखा रहे हैं, ये हम ध्यान नहीं रखते। और दूसरी बात मैंने देखी है, टीनेजर्स तो और आगे उस सीमा से चले गए, तो उसके लिए भी मैं बात एक बात कहूँगी, परंतु जैसे जैसे बचपन होता, जैसे जैसे पालना होती, तो उस अनुसार कैरेक्टर मोल्ड होता। और उसमें भी ये भी बात मैंने देखी है कि यदि हम क्वालिटी टाइम देते हैं बच्चे को एक्सप्लेन करने के लिए, बच्चे को सिर्फ ये कह दिया कि चोरी नहीं करो, परंतु उसको समझाया कि उसका असर क्या होता, उसमें क्या उसका मतलब है, क्यों हम कहते हैं, तो फिर एक्सप्लेनेशन से बच्चे शांति से वो बात स्वीकार करने के लिए तैयार होता।
hmm
और दूसरी बात, पेरेंट्स मुझे बताते हैं कि विदेश की बात मैं बताती कि साइंटिस्ट, मेडिकल पर्सन है ये फादर, तो उसने कहा जब मेरे बेटे पंद्रह साल के थे और तेरह साल के थे, तब से मैं उससे पहले ही राजयोग कर रहा था, तो वो मुझे पुश कर रहे थे। रात्रि को दो बजे, तीन बजे, चार बजे आते थे, तो कुछ टाइम तक तो मैं देखता रहा और कुछ सुधार नहीं हो रहा था। फिर मैंने उन्हों को बोला, जब आप अठारह साल के बने, आपकी जीवन आपके हाथ में है। जब तक आप मेरे घर में रहते, मेरी जिम्मेवारी है, these are the rules you have to follow. तो कहता है कि जैसे कि बच्चे ठहरे हुए थे, मुझे टेस्ट कर रहे थे कि कब पेरेंट्स मुझे पैरामीटर्स, गाइडलाइंस देंगे। और जब मैंने उन्हों को बिठा करके उन्हों को ये बात समझाई, these are the rules of the house, वो ठीक चलने लगे।
हम्म
तो मैं समझती हूँ कि पेरेंट्स अपने बच्चों को आजकल बहुत स्पॉइल कर लेते हैं।
हम्म
जो बच्चा मांगता उसको दे देते हैं।
देते जाते हैं वो।
एक्सपेंसिव टॉयज़, बिग टॉयज़, छोटी टॉयज़, परंतु कुछ एक्सप्लेन करके बच्चों को कुछ ऐसी शिक्षा दी जाए ताकि उनका कैरेक्टर आगे के लिए अच्छा बने, ये पेरेंट्स को ध्यान नहीं होता।
हम्म
और आजकल मैंने देखा है कि पेरेंट्स ही स्पिरिचुअल नहीं है, स्पिरिचुअल वैल्यूज़ नहीं है, उन्हों को ही एक्सटर्नल मटेरियलिस्टिक वैल्यूज़ है, तो बच्चों में भी वही संस्कार बनेंगे।
बिल्कुल। और पूरा मटेरियलिस्टिक जो इच्छाएं हैं वही बच्चों की जो हैं वो बनती जा रही हैं। लेकिन जैसे कि आप कह रहे हैं कि हर बच्चा जो है एक इंडिपेंडेंट सोल है, वो अपनी जर्नी पे है, तो कुछ वो पुराने संस्कार जो लेकर आया है।
जी जी।
या यही मैं बात Jayanti बहन करना चाहती हूँ कि अब सिचुएशन हमारे हाथ से बाहर नज़र आ रही है कि नहीं बात मान रहा बच्चा, और लग रहा है जैसे वो भी आप ब्रदर ने भी ये देखा कि मेरा बच्चा जो है अब नहीं समझ पा रहा मेरे कुछ भी कहने से, तो अगेन मैं कुछ भी कहूँगी, मैं कुछ भी कितना भी, अब वो सिचुएशन आ जाती है कि बच्चे माँ को देखना ही नहीं चाहते, फादर को देखना नहीं चाह रहे, उनकी बात ही नहीं सुनना चाह रहे। तो मैं कुछ भी समझाना चाहूँ कि बेटा ये आपके लिए बहुत गलत है, आप इतनी देर टीवी देख रहे हैं, this is going to spoil your eyes, या आपका पूरा कंसंट्रेशन लेवल ख़राब होगा, या टीवी देखते देखते खा रहे हैं, तो तब भी कुछ भी आप एक्सप्लेन करोगे, they are not ready to listen. तो ऐसे में पेरेंट्स का फ्रस्ट्रेशन लेवल इतना बढ़ जाता है और पूरा टाइम उनके साथ ये चलता रहता है कि, तो ऐसे में क्या मेडिटेशन जो अब मैं कोई वाइब्रेशंस, कोई ऐसे थॉट्स मैं कौन से ऐसे इमर्ज करूं, क्या अपने आप को दूं कि वो मैं बच्चे तक पहुंच जाए?
um, माँ बाप ये सोचे कि बच्चों को हमें सदा प्यार करना है। एक बारी भी बच्चे के ऊपर गुस्सा किया तो फिर बच्चा उसका एडवांटेज ले लेगा। तो रिएक्ट न करें, अनकंडीशनल लव देते रहें, देते रहें, देते रहें। क्यों? क्योंकि यदि कोई कायदे पर नहीं चलता तो कायदा उठाने से हाथ से बिगड़ जाएगा, परंतु उनको और लव देते जाएं ताकि कोई समय कोई घड़ी उनको ये याद रहेगा कि माँ बाप ने तो सदा हमें प्यार दिया है। दूसरी बात, आप अमृत वेले के मेडिटेशन की बात कर चुके हैं। सवेरे सवेरे जबकि घर बिल्कुल शांत है, अपने घर में एक छोटी सी जगह बना ली मेडिटेशन के लिए। कमरा बनाया तो बहुत अच्छा, परंतु नहीं तो एक मेडिटेशन कॉर्नर भी बना लिया। तो वहाँ पर जब हम परमात्मा की याद में बैठते हैं तो अपनी बैटरी की रिचार्जिंग तो ज़रूर होती ही है, परंतु उस समय वो वाइब्रेशंस घर में फैलती हैं और जो भी घर के अंदर है उन्हों को ज़रूर वो प्रभाव पड़ता है। तो जो शब्दों में काम नहीं होता, शुभ भावना से, शुभ वाइब्रेशन से वो काम बन सकता। किसकी बुद्धि को यदि चेंज करना है, समझाने से नहीं चेंज होते, गुड वाइब्रेशन से।
हम्म
उन्हों की गलती मन में न रखें, परंतु मुझे अभी क्या करना है वो बात समझ करके, जैसे परमात्मा ने हमको कितना माफ़ किया है, परंतु फिर भी परमात्मा हमें प्यार देता रहा, इसी तरह से मुझे भी इन्हों को प्यार देते रहना है ताकि कम्युनिकेशन बनी रहे।
हम्म
दरवाज़ा क्यों बंद हो जाता है कम्युनिकेशन का? क्योंकि वो कुछ कहते हैं, हम तुरंत रिएक्ट करते हैं,
क्योंकि हम हर्ट भी हो जाते हैं। You know ज़्यादातर पेरेंट्स के साथ, जो जितनी भी टीनेज मदर्स के साथ, टीनेजर बच्चों के जो मदर्स के साथ मेरी बात हो रही है, जैसे कि हमने इतना खुलापन दिया, हमने इतनी फ्रीडम दी, हमने इतना कुछ दिया, तो अभी हमें इतना रिएक्ट करते हैं, तो वो हर्ट हो जाती हैं वो mothers, and then they stop talking.
तो वो वास्तव में गलती की, इतना सब कुछ किया, अटैचमेंट वश किया, इतना फ्रीडम दिया, जिस समय सिखाने का समय था वो नहीं किया।
हम्म तब नहीं किया।
अच्छा अच्छा चलो वो तो बात अभी हो गई, अभी क्या करें? अभी उनको प्यार देवे।
हम्म
तो प्यार से कोई भी पत्थर पिघल सकता, कहते हैं।
और ये तो अपना ही बच्चा है। इनफैक्ट Jayanti बहन, यहाँ अपने एक्सपीरियंस से भी मैं कई एक बात ये कहना चाहूँगी कि जब हम प्यार दे रहे होते हैं तो कोई एक ऐसा मोमेंट ज़रूर आता है जब बच्चा तैयार होता है आपकी बात सुनने को।
या या
उस वक्त अगर हम वो बात कह दें, और इवन if उस वक्त वो बच्चा, मैं भी ये हर्ट होती थी कि आ, मैं बच्चे से बात कर भी रही हूँ कि बेटा ये इस चीज़ का ये है, वो कहती थी मुझे कि आ, मुझे नहीं पता, आप हर बार यही बात करते हो, हमेशा ही ऐसी बात करते रहते हो। लेकिन पाँच दिन बाद मैंने देखा कि वो वही चीज़ कर रहा है बच्चा।
Yeah.
सो, हमारा दिया हुआ ज्ञान अगर हमने प्यार से गुस्से से नहीं दिया तो कहीं ना कहीं वो रजिस्टर होता है।
Yeah. Yeah. बिल्कुल। हम मेडिटेशन द्वारा एक तो हम अपने को बहुत शांत रखते हैं, दूसरा परमात्मा द्वारा हम प्यार से किसी बात का हर्ट हम अंदर नहीं लेते हैं, समझते हैं कि ये बातें होती है, ये तो आजकल के कलयुग के संसार में तमो प्रधान वातावरण है, बच्चों के ऊपर क्या असर होगा।
हम्म,
मानो कि जब मैं छोटी थी संसार कुछ अलग था, आप जब छोटे थे संसार कुछ अलग था, और अभी तो संसार बिल्कुल ही अलग हो गया है, तो उनका दोष नहीं है, तो हम उन्हों को प्यार देते रहें, ये भी भगवान की अमानत है।
बिल्कुल। हम्म,
बाकी हाँ, ये बात सही है कि हम शांति से जब मूड हो, जब चांस मिले, उनको एक्सप्लेन करें, ताकि मन के अंदर उनके पास इंफॉर्मेशन सही रहे।
पहुंच जाए।
और फिर क्या है कि बाकी कहेंगे उस आत्मा का अपना तकदीर, उस आत्मा का अपना पार्ट। ये कहने से हम अपने को छुड़ा नहीं रहे हैं, परंतु अपने को मन को शांत कर रहे हैं। और फिर और आगे भी समझाना तो है ही।
और सिचुएशंस और आगे आएंगी ही आएंगी, बढ़ती ही जाएंगी।
हम्म, हम्म।
Jayanti बहन, ये तो बच्चों से जुड़ी बात की, एक बात और बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि मेडिटेशन किस उम्र से शुरू की जाए, कि कब जो है, मतलब जब मैं भी ये सीरीज़ कर रही थी तो मुझे किसी ने कहा था कि अरे अभी क्यों, बीस साल बाद की बात है। तो मुझे लगा, मैंने उनसे ये कहा था नहीं, मुझे लगता है कि मुझे बीस साल पहले कर लेना चाहिए था। <laughs> तो ये मैं जानना चाहती हूँ कि कौन सा सही उम्र है जब हम ज्ञान दे के मेडिटेशन की प्रैक्टिस करवा सकते हैं।
<laughs> um, माँ यदि मेडिटेशन करती है जब बच्चा अंदर ही है वूम में, तब से ही वो वाइब्रेशंस उस आत्मा को पहुंचते हैं।
That's all. <laughs>
और जब वो आत्मा जन्म लेती है, माँ उसको आत्मिक दृष्टि से देखे, परमात्मा की अमानत समझ करके उसको पालना देवे, तो कितनी सुंदर पालना उसकी हो सकती। और फिर छोटे बच्चों का इमेजिनेशन बहुत लाइवली है, आप उनको एक बहुत इमेजिनेटिव रीति से मेडिटेशन कराओ। आ, मुझे याद है कि कुछ चार साल के बच्चे थे और वो स्कूल में थे, तो उनका जो टीचर था वो खुद मेडिटेशन करता था। तो उन्होंने हेड मिस्ट्रेस से बात करके मुझे एक दिन बुलाया, और कारण ये बना कि इंडियन फेस्टिवल्स क्या होते हैं, तो थे तो सब मिक्स्ड बच्चे, Christians, Muslims, Hindus, black, white, brown, जैसे लंदन में आजकल है। तो मैंने उनको कुछ इंडिया की अच्छी अच्छी बातें सुनाई, फिर उनको कहा कि आप अभी एक्सपेरिमेंट करेंगे, हम अभी जर्नी पर जा रहे हैं। तो एक जर्नी की रीति से मैंने मेडिटेशन कमेंट्री कराई। हेड मिस्ट्रेस आकर के सुन रही थी। फिर मुझे बताया कि बच्चे दस मिनट शांति से बैठे, हिले नहीं, ये फर्स्ट टाइम मैंने एक्सपीरियंस किया। तो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है कि फोर इयर्स की एज से बच्चे को समझ होती, उससे पहले वाइब्रेशंस द्वारा और अपने प्यार द्वारा उसके कैरेक्टर को मोल्ड कर सकते, परंतु फोर इयर्स से तो अच्छी तरह से समझ होती और आजकल के बच्चे तो बहुत होशियार हैं, सब समझते हैं।
हम्म बहुत, because वो सोल काफ़ी जर्नी कर चुके हैं इनफैक्ट। और एक बात यह है कि आपने कहा कि चार साल पहले से हमें भी, अगर हम भी मेडिटेटिव लाइफस्टाइल जी रहे हैं तो we'll be the best role models, you know, कि, कि, कि हमारा जो पूरा व्यवहार है, क्योंकि हम भी तो बहुत गलत व्यवहार कर रहे होते हैं बिना ये समझे हुए कि वो देख रहा है बच्चा, वो समझ रहा है।
<laughs> ji बिल्कुल जी। मानो कि बाप स्मोकिंग करता, तो आजकल सेकेंडरी स्मोकिंग का तो इम्पैक्ट का तो हेल्थ के ऊपर तो बहुत प्रचार हो चुका, परंतु बच्चा समझेगा कि it's a sign of adulthood.
Hmm
So when he is twelve, when he is fourteen, कहेगा मुझे भी बड़ा होना है, मुझे भी करना है। या शराब की भी बात आती है, वो भी बच्चे घर में ही सीखते हैं, या पीयर प्रेशर होता है उसमें सीखते हैं। और यदि उससे पहले ही माँ बाप ने अच्छी कहानियाँ सुना करके बच्चों में अच्छे संस्कार डाले होंगे, कहते हैं कि दो वर्ष की आयु तक जो भी आप ब्रेन को डेवलपमेंट कराने चाहते हैं, क्रिएटिविटी से उसकी डेवलपमेंट हो सकती।
वो हो जाता है।
तो इतना यंग आयु से ही बच्चों के ऊपर इम्पैक्ट होता है।
हम्म
नेचुरली वाइब्रेशंस वो छोटे बच्चे बहुत जल्दी पकड़ लेते हैं।
हम्म और अब हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि हम अपने नन्हे मुन्नों को साथ लेकर कैसे चल सकते हैं। और Jayanti बहन, यहाँ एक और हमने पिछली कड़ी में मुझे याद है हमने कहा था कि अमृत वेला की या मॉर्निंग की जो प्रेयर्स है, मॉर्निंग की जो मेडिटेशन है, जो कॉन्वर्जेशन है, और उसमें बात तब आई थी कि winding up is also important.
जी।
जो शाम को, जो रात को, तो आइडियल टाइम कौन सा होगा जिसमें हम बैठे मेडिटेशन में? और मैक्सिमम लोग मॉर्निंग को तो फिर भी याद कर लेते हैं, इनफैक्ट मैं भी रात का भूल जाते हैं। <laughs> How important it is, this is what I want to ask. And second is, what is a thought? क्या होना चाहिए उस वक्त, वो concentrated thought process जो मुझे detach कर पाए दिन भर से भी और रात के लिए prepare करे।
um, आजकल आप देखेंगे कि लोग टेलीविज़न देख करके फिर सोने जाते हैं, तो किस प्रकार के ड्रीम्स होंगे, किस प्रकार के संकल्प होंगे, फिर सवेरे उठेंगे, जैसे ही थके हुए सोए थे थके हुए ही उठेंगे, तो फिर दिन भर चिड़चिड़ापन भी आ जाता, लाइफस्टाइल का कनेक्शन होता। और यदि रात्रि को हम ये सोचते हैं कि आज का दिन जो बीता अच्छा बीता, पास्ट हुआ, फिर हम ये सोचते हैं कि आज मुझे क्या सीखने को मिला, और दूसरा Could I have done something differently? What did I learn today? What could I have done differently? कोई और तरीके से मैं किस सिचुएशन को हैंडल कर सकती, और वो परमात्मा के सामने रखें ताकि फिर वो शक्ति हमें मिले कुछ परिवर्तन करने की। तो सारे पैकेज के ऊपर रिबन लगा करके उस बॉक्स को वहाँ ही छोड़े, तो फिर रात्रि को नींद भी आराम की आएंगी और सवेरे उठ करके हमें वो कल का सारा किचड़े की बातें याद नहीं आएंगी, परंतु परमात्मा माता पिता की याद आएंगी। तो दिन हमारा आरंभ भी बहुत अच्छी तरह से होगा। तो रात्रि को परमात्मा के हवाले सब कुछ करके जो सीखना है वो हम सीखे, परंतु बर्डन जो ऊपर वाला है उसके ऊपर रखें।
और टाइम जो है वो सोने से इमीडिएटली थोड़ा पहले हम कर लें, बिल्कुल, क्योंकि कई बार क्या होता है कि लोग मेडिटेट कर लेते हैं शाम को, उसके बाद फिर कुछ डिस्कशन करते हैं और फिर सोने चले जाते हैं।
जी जी। um, वैसे तो शाम का समय सात बजे का भी, उसको निमा शाम कहते हैं, डस्क का टाइम, तो वो सात से साढ़े सात बजे का टाइम भी बहुत वैल्यूबल है, क्योंकि दिन भर का कारोबार किया, अभी और बातें शुरू नहीं हुई, तो वो वातावरण विश्व का भी बहुत शांत होता। तो वो मेडिटेशन भी हम खुद वो उस फरिश्ते रूप में पीस मैसेंजर्स होकर के विश्व को शांति का दान देवे, वो भी बहुत अच्छा। और फिर ये जो ऑडिट की बात है, to have an audit every day, तो वो बिल्कुल रात्रि से सोने से पहले, तो फिर दिन को हम दिन भर का कार्य we tie a ribbon on it and finish it.
Wind up and then move over to sleep actually, <laughs> ताकि एक नए दिन की शुरुआत होगी। तो Jayanti बहन, आज जो हमने मेडिटेशन को एक कई एस्पेक्ट्स में बच्चों के साथ भी जोड़ के हमने देखा, सिचुएशंस को देखा, चलते चलते हम चाहेंगे कि एक बार फिर वो अनुभव लें ज़रूर जो हम आपके साथ लेते हैं।
मैं आत्मा हूँ, इस शरीर से न्यारी। ये शरीर अमानत है भगवान का दिया हुआ, तो जब तक ये शरीर है मैं उसको भगवान की अमानत समझकर अच्छे कार्य के लिए उसकी शक्ति सफल करती रहूं। और अब इस देह के भान से किनारा कर मैं आत्मा चैतन्य शक्ति शांति का अनुभव करती। मैं आत्मा अलग, ये शरीर अलग। मैं आत्मा अविनाशी, अविनाशी संबंध परम माता परम पिता ज्योति स्वरूप के साथ। आत्मा सत्य स्वरूप में अपना प्रकाश फैलाती। इसी स्थिति में स्थित रह इस सृष्टि मंच के कार्य में कार्य आरंभ करते शांत स्वरूप, प्रकाश स्वरूप, सत्य स्वरूप, रहमदिल बनकर। ओम शांति।
ओम शांति। Jayanti बहन, आज पूरे इस अनुभव के लिए और जो हमने आपसे बातचीत की कि अलग अलग सिचुएशंस में किस तरह से शक्तियों को हम इमर्ज करें, मेडिटेशन का एहसास रखें और किस तरह से वाइब्रेशंस दे देकर हर सिचुएशन में परिवर्तन का हमारे में मादा है, हम सक्षम हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओम शांति। आज हमने जो समझा वो ये कि ना सिर्फ अमृत वेला की जो हम मेडिटेशन करते हैं, बल्कि साढ़े सात बजे का जो टाइम है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सात से साढ़े सात बजे का टाइम, और उसके बाद जो वाइंडिंग अप है, जो पूरा दिन हमने गुजारा है, क्योंकि बार बार मेडिटेशन पे ज़ोर क्यों दिया जाता है, बार बार ये क्यों बात कही जाती है, ज्ञान समझ हम जाते हैं, समझ रहे हैं, लेकिन जब तक हम उसको अनुभव नहीं करेंगे, जब तक हमें उससे प्राप्ति नहीं मिलने लगेगी, तब तक हम वो जो हमारा हक है, जो हमारा बर्थ राइट है, उसे हम नहीं ले पाएंगे। और वो तभी संभव है जब वो प्राप्ति जो हम चाहते हैं, जो जैसी ज़िंदगी हमें इस ज्ञान से मिल रही है कि ये हमारा सही स्वरूप है, तो उसका अनुभव हमें तभी होगा जब हम मेडिटेट करेंगे और उसका अभ्यास करना शुरू करेंगे। धीरे धीरे वो अभ्यास करते करते हमें प्राप्तियां मिलने लग जाएंगी। प्राप्तियां लौकिक भी हो सकती हैं और अलौकिक भी। तो कोई ऐसी बात, कोई ऐसा सवाल आपके पास है, आपका हम स्वागत करते हैं। आप देश विदेश में Brahma Kumaris इसके किसी भी सेंटर में जा सकते हैं और अपने सवालों का जवाब तलाश सकते हैं। नज़दीक के सेंटर के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए या तो आप हमें फ़ोन पर संपर्क करें या फिर आप हमें ईमेल कर सकते हैं।
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga Meditation Center, call us on zero nine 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 seven four four five five five.
Awakening with Brahma Kumaris इसमें आज इतना ही। आने वाले एपिसोड्स में कुछ खास ऐसी बातें करेंगे जो आपके द्वारा भेजे गए सवाल हैं। अभी आपसे विदा लेते हैं। ओम शांति।
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul.
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. ये ध्वनि मंगल ध्वनि है। Om Shanti Om. This sound is a sacred sound. Om Shanti Om. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om.